हमारे सभी दर्शकों को सादर प्रणाम, जय श्री कृष्ण। आज मैं आपको कुंडली का एक अति विशिष्ट योग बताने वाला हूँ। यदि इस प्रकार का योग आपकी कुंडली में है तो यह बहुत ही सुंदर योग है। इससे व्यक्ति के जीवन में धन की कमी कभी नहीं रहती है। जो भी सुख सुविधा व्यक्ति को चाहिए समय समय पर मिलती रहती है। तो आज मैं आपको सूर्य ग्रह के बारे में बताऊंगा कि किस प्रकार से सूर्य आपकी कुंडली में श्रेष्ठ फल देने वाला हो सकता है। आप भी चाहें तो अपनी कुंडली खोलकर इस योग को देख सकते हैं। केवल एक भाव ऐसा है वहां पर सूर्य आपको लाभान्वित करेगा और यह अति विशिष्ट योग उस भाव में बनेगा। तो आप यहाँ पर एक कुंडली देखें, सिंपल सी कुंडली है। आपको लग्न कुंडली ही देखनी है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की। किसी की भी कुंडली में अगर इस प्रकार की स्थिति है तो वहाँ पर अति विशिष्ट योग बनेगा और वह व्यक्ति जिसे कहते हैं महाधनी, धन की कोई कमी नहीं रहेगी, ऐसी स्थिति बनती है। सूर्य जो है वह कुंडली में तीन ऐसे स्थान हैं वहां पर उसके विशेष कारकत्व देखे जाते हैं। वैसे तो लग्न और नवम भाव आप ध्यान से देखें कुंडली में, लग्न प्रथम भाव जिसे हम शरीर भी कहते हैं, वहां का कारक सूर्य है। नवम भाव पिता भाग्य स्थान धर्म स्थान, वहां का कारक भी सूर्य है। कहने का तात्पर्य, यदि व्यक्ति का सूर्य यदि अच्छा है तो शारीरिक स्थिति अच्छी है, विचार अच्छे हैं, मानसिकता अच्छी है, आत्मविश्वास अच्छा है। नवम भाव का कारक है, लग्न का कारक है तो शारीरिक स्थिति अच्छी है ही। नवम का कारक है तो भाग्य अच्छा है, धर्म के प्रति रुचि भी है, व्यक्ति आध्यात्मिक होता है। पिता से भी लाभ वाली स्थिति बनती है, पिता की स्थिति भी शुभ रहती है यदि सूर्य अच्छी स्थिति में है। तो कारक कहाँ का हुआ दूसरा? नवम भाव का। तीसरी स्थिति होती है दिग्बली स्थिति। दिग का अर्थ होता है दिशा, किस दिशा में बली है। तो सूर्य जो है उसका डायरेक्शन यदि दशम भाव में सूर्य हो तो ऐसी स्थिति में सूर्य दिग्बली कहलाता है, ऐसा हमारे ज्योतिष शास्त्र में लिखा है। दशम भाव में सूर्य बहुत बलवान स्थिति में होता है। कैसे? सूर्य जब आप देखेंगे कि यदि लग्न में सूर्य है तो व्यक्ति का जन्म सूर्योदय के समय होता है।
यदि सूर्य किसी की कुंडली में सप्तम भाव में है तो आप समझें कि शाम का समय है। किसी व्यक्ति की कुंडली में चौथे भाव में यदि सूर्य है तो मध्य रात्रि का जन्म होगा उस व्यक्ति का। लेकिन यदि कुंडली में दशम भाव में यदि सूर्य बैठा हुआ है किसी व्यक्ति के, तो ऐसी स्थिति में उसका जन्म दोपहर का होगा। और सूर्य सबसे ज़्यादा तेजी वाला प्लेनेट है, आप जानते ही हैं। और सूर्य जो है यदि चौथे भाव में बैठा है तो रात्रि की स्थिति होती है, लेकिन दशम भाव में है तो ऐसी स्थिति में मध्यान्ह 12 बजे का समय होगा या थोड़ा सा आगे पीछे होगा उस व्यक्ति का जन्म, और उस समय सूर्य पूरी तीक्ष्णता में होगा, बहुत तेजी वाली अवस्था में होगा। तो दशम भाव में यदि सूर्य बैठा हुआ है तो यह दिग्बली वाली स्थिति है, बहुत बलवान स्थिति है। लेकिन आज का विषय है अति विशिष्ट योग। सूर्य कहाँ पर बैठे तो अति विशिष्ट योग बनेगा। तो आपकी जो कुंडली है उस कुंडली के ग्यारहवें भाव को आप देखें, आय का भाव, सोर्स ऑफ इनकम का भाव। मैंने आपको बताया कि सूर्य लग्न का कारक है, नवम भाव का कारक है, दशम का भी कारक कह सकते हैं। दशम भाव में दिग्बली होता है, सूर्य बहुत बलवान स्थिति में होता है, क्योंकि उस समय सूर्य सिर पर होता है। हमारे सिर पर जब सूर्य होता है और उस समय यदि आप कुंडली बनाएंगे तो उस समय कुंडली में सूर्य दशम भाव में होगा, वह दिग्बली स्थिति होती है। लेकिन अति विशिष्ट योग कुंडली में तभी बनेगा यदि आपकी कुंडली में ऐसा योग है तो आप देख लें, आपकी कुंडली में ग्यारहवें भाव में यदि सूर्य बैठा हुआ है तो यह सूर्य अति विशिष्ट योग वाला कहलाएगा। ऐसी स्थिति में ऐसे व्यक्ति को जीवन भर धन की कोई कमी नहीं रहती है। हाँ, कुछ स्थितियां होती है कि व्यक्ति को दशाएं अच्छी नहीं चल रही है या दूसरे ग्रहों को भी देखना पड़ता है, लेकिन सूर्य यदि एकादश में बैठा हुआ है तो यह स्थिति बुरी नहीं होती है। एन केन प्रकारेण व्यक्ति के पास धन आएगा कैसे भी करके, और व्यक्ति के काम नहीं रुकते हैं। और कुछ स्थितियां और देखें, यदि मान लो गुरु की स्थिति अच्छी है, मंगल की स्थिति अच्छी है, दो तीन प्लेनेट और हैं उनकी स्थिति और अच्छी है, तो व्यक्ति महाधनी कहलाएगा। वैसे भी सूर्य यदि कुंडली में ग्यारहवें भाव में बैठा हुआ है तो एक प्रकार से धनी योग ही है।
ऐसी स्थिति कभी भी बुरी नहीं होती है। सूर्य ऐसी स्थिति में कभी भी बुरे फल नहीं देता है, इस बात को आप समझ लीजिए। तो सूर्य लग्न में है, नवम में है, दशम में है, वो स्थिति अलग है, लेकिन यदि ग्यारहवें भाव में किसी व्यक्ति की कुंडली में है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की, तो यह अति विशिष्ट योग कहलाएगा और इस योग के प्रभाव से व्यक्ति के जीवन में कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी, अनायास लाभ भी मिलेंगे। और यदि उस कुंडली में एक बात और समझें, सूर्य की सिंह राशि होती है, पाँच नंबर सूर्य की सिंह राशि, और सूर्य जो है यदि वह ग्यारहवें भाव में बैठा हुआ है तो अति विशिष्ट योग बन रहा है, लेकिन पाँच नंबर सिंह राशि, पाँच नंबर सिंह राशि यदि आप देखें ध्यान से, दूसरे भाव में लिखी हुई है, लग्न में लिखी हुई है, पंचम भाव में लिखी हुई है, या दशम भाव में पाँच नंबर अंक लिखा हुआ है, नवम भाव में यदि पाँच नंबर अंक लिखा हुआ है, सिंह राशि है और सूर्य ग्यारहवें भाव में बैठा हुआ है ऐसी कुंडली में, तब तो व्यक्ति के पास धन की कोई कमी ही नहीं होगी। उसे कहेंगे अच्छा धन व्यक्ति के पास होता है, आय के स्रोत अच्छे होते हैं, व्यक्ति सारी सुख सुविधाओं से युक्त होगा। इस बात को आप समझ लें। तो आज आपने सूर्य की इस स्थिति को समझा कि सूर्य ग्यारहवें भाव में अति विशिष्ट योग में होता है। जिस किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य ग्यारहवें भाव में होगा, उस व्यक्ति को सूर्य जब भी आएगा जीवन में लाभ अवश्य देगा, अंतर्दशाओं में भी लाभ अवश्य मिलेगा। तो यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप पहली बार यदि इस वीडियो को देख रहे हैं या इस चैनल को देख रहे हैं तो नीचे आप देखें, यहाँ पर सब्सक्राइब लिखा हुआ है। आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो आने वाले समय में आपको और भी महत्वपूर्ण जानकारियाँ समय पर मिल पाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण।